दोस्तों यह है 12 माॅड्युलर का Electric board, जिसमें कि 12 माॅड्युलर के Electric board में हम वायरिंग करने वाले हैं और 12 माॅड्युलर के बोर्ड को हम फिटिंग भी करने वाले हैं, जिसमें कि हम Electric board में फेज़ और न्यूट्रल की वायरिंग करते हैं। तो हम इसमें फेज़ और न्यूट्रल की वायरिंग के साथ साथ इन्वर्टर की भी वायरिंग करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो 12 माॅड्युलर के Electric board में हमने फिटिंग किए हैं दो 5 पिन सॉकेट, जिनमें से एक 16 एम्पियर का है और एक 6 एम्पियर का है और एक फैन रेगुलेटर है और एक इंडिकेटर है और 4 स्विच है, जिनमें से 3 स्विच 6 एम्पियर के है और एक स्विच 16 एम्पियर का है जो कि 16 एम्पियर के 5 पिन सॉकेट के लिए है। तो अब हम इनमें वायरिंग कर लेते हैं। तो इसमें हम पहले एक वायर लगा लेते हैं जो कि 6 एम्पियर के तीनों स्विच के नीचे वाले टर्मिनल से लगा लेते हैं। तो इस तरह से हमें वायर निकाल लेना है और इस स्विच के नीचे वाला टर्मिनल से हम इस तरह से कनेक्ट कर लेते हैं और इसी वायर को ऊपर वाले दोनों स्विच से नाप कर काट लेते हैं इस तरह से, और काट कर इस तरह से छील लेते हैं और छील कर इन दोनों स्विच के नीचे वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर लेते हैं। और उसके बाद है अब इसमें इंडिकेटर। तो इंडिकेटर में यदि हमें इन्वर्टर से सप्लाई देनी है तो इंडिकेटर में हम इन्वर्टर से भी सप्लाई दे सकते हैं और मेन सप्लाई से भी सप्लाई दे सकते हैं। तो इसमें जो ये तीनों ही स्विच है 6 एम्पियर के, तो इन तीनों ही 6 एम्पियर के स्विच में हम इन्वर्टर की सप्लाई देने वाले हैं। और इसमें जो एक 16 एम्पियर का स्विच और सॉकेट है, इनमें हम मेन सप्लाई की सप्लाई देने वाले हैं। तो अभी हम इंडिकेटर में इन्वर्टर की सप्लाई दे रहे हैं और बाद में हम इसमें मेन्स की सप्लाई भी दे सकते हैं। तो इन्वर्टर की सप्लाई देने के लिए हम इसमें 6 एम्पियर के स्विच के नीचे वाले टर्मिनल से हम इंडिकेटर में एक वायर कनेक्ट कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने स्विच के नीचे वाले टर्मिनल से इंडिकेटर के एक टर्मिनल से वायर कनेक्ट कर दिया है। और अब 16 एम्पियर का स्विच है, जिसमें कि नीचे वाले टर्मिनल में हमें मेन सप्लाई का वायर ही कनेक्ट करना है। और उसके बाद अब हम फैन रेगुलेटर के दो वायर में से किसी भी एक वायर को स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर लेते हैं और फैन रेगुलेटर के दूसरे वायर को हमें फैन पंखे के एक वायर से कनेक्ट करना है। तो इस तरह से हम स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से फैन रेगुलेटर का एक वायर लगा लेते हैं। और अब हम इसमें स्विच से सॉकेट का वायर कनेक्ट कर लेते हैं, जो कि हमें स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से सॉकेट के लाइन वाले टर्मिनल में कनेक्ट करना है, जिस पर एल का सिंबल होता है इस तरह से। और इस दूसरे वाले सॉकेट में भी हमें इसी तरह से वायर कनेक्ट करना है लाइन वाले टर्मिनल से, और न्यूट्रल वाले टर्मिनल में हमें न्यूट्रल का वायर कनेक्ट करना है। तो पहले हम इस स्विच से सॉकेट तक वायर कनेक्ट कर लेते हैं और इस वायर के दूसरे सिरे को हम स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देते हैं इस तरह से। तो इस तरह से इस स्विच से सॉकेट तक तो वायर कंप्लीट लग गया है। और अब हम 16 एम्पियर के स्विच से सॉकेट तक भी वायर इसी तरह से कनेक्ट कर लेते हैं। तो इस तरह से इसमें भी वायर लग चुका है।
तो इस तरह से इसमें स्विच के नीचे वाला टर्मिनल से और स्विच से सॉकेट का वायर कंप्लीट लग चुका है। और अब हमें इसमें न्यूट्रल का वायर लगाना है, जो कि हमें 5 पिन सॉकेट और इंडिकेटर से लगाना है। और हमें मेन सप्लाई का फेस का वायर, न्यूट्रल का वायर और इन्वर्टर का वायर कनेक्ट करना है। तो हम इन वायर को कनेक्ट कर लेते हैं। तो इस तरह से इसमें मैंने सभी वायर कनेक्ट कर दिए हैं, जिनमें कि मेंस के वायर और सप्लाई के वायर भी कनेक्ट कर दिए हैं। तो इसमें आप देख लेते हैं हम, जिसमें कि यह वायर है जो कि फेस का वायर है, मेन सप्लाई का फेस का वायर है, जिसे कि मैंने स्विच के नीचे वाला टर्मिनल से कनेक्ट किया है, जो कि 16 एम्पेयर के स्विच के नीचे वाला टर्मिनल से लगाया है। और इसी स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से हमने दिया है 5 पिन सॉकेट में, जो कि 16 एम्पेयर का 5 पिन सॉकेट है। और इसी स्विच के नीचे वाला टर्मिनल से दिया है मैंने इंडिकेटर के एक टर्मिनल से, जो कि मैंने पहले पास वाले स्विच के टर्मिनल से दिया था, तो वहाँ से हटा दिया वायर, क्योंकि इंडिकेटर में हमें मेंस का वायर देना है। पहले हमने इन्वर्टर के लिए किया था। और यह वायर है जो कि इन्वर्टर का वायर है, जो कि 6 एम्पियर के स्विच के नीचे वाले टर्मिनल से कनेक्ट किया है और यहाँ से होते हुए ऊपर वाले दोनों स्विच में भी सप्लाई गई हुई है। और इस स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से हमने फैन रेगुलेटर का वायर कनेक्ट किया है और फैन रेगुलेटर के दूसरे वायर को हमने पंखे के वायर से कनेक्ट किया है इस तरह से। और यह वायर है जिसमें कि ब्लैक कलर की टेप लगाई हुई है, जो कि मेन सप्लाई से आया हुआ न्यूट्रल का वायर है, जिसे कि हमने 16 एम्पियर के 5 पिन सॉकेट न्यूट्रल से कनेक्ट किया है और यहीं से होते हुए 6 एम्पियर के सॉकेट के न्यूट्रल से कनेक्ट किया है और यहीं से होते हुए इंडिकेटर के एक टर्मिनल से कनेक्ट किया है, जो कि न्यूट्रल का वायर डायरेक्ट ही कनेक्ट होता है सभी में। और इस स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से हमने ये वायर कनेक्ट किया है, जो कि बल्ब होल्डर के लिए है। और बल्ब होल्डर में हमने न्यूट्रल का वायर डायरेक्ट दिया हुआ है, जिसमें कि यह मेन सप्लाई का न्यूट्रल का वायर है। तो इसी में से कट करके हमने जॉइंट करके एक वायर पंखे में दिया है न्यूट्रल का वायर डायरेक्ट, और बल्ब होल्डर में भी यहीं से दिया है न्यूट्रल का वायर। तो इस तरह से हमने बोर्ड की वायरिंग कंप्लीट की है। और इसमें बोर्ड में 3 वायर हैं मेन सप्लाई के, जिसमें से यह रेड कलर की जो टेप लगी हुई है यह वायर है जो कि मेन सप्लाई में फेस का वायर है। और यह वायर है जिसमें कि टेप लगी हुई बिल्कुल भी नहीं है, तो यह इन्वर्टर का वायर है। और इसमें जो ये ब्लैक कलर की टेप लगी हुई है यह न्यूट्रल का वायर है, जो कि मेन सप्लाई और इन्वर्टर दोनों के लिए एक ही वायर होता है कॉमन, जिसमें कि हमने यहाँ पर लगाया हुआ है होल्डर और यहाँ पर है पंखा। तो इसी बोर्ड से हमने पंखे और लाइट में वायर दिए हुए हैं। तो इस तरह से आप खुद भी Electric board की वायरिंग कर सकते हैं, स्विच बोर्ड की वायरिंग कर सकते हैं। और इसमें हमने डिटेल में जाना है वायरिंग के बारे में, और इसमें भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, electrical से रिलेटेड या स्विच बोर्ड से रिलेटेड और भी कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं।
4 फीट।
ये वीडियो आ गया।
Mega company. Company.